नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का यूटूब चैनल एस्कलेपियस अईरुवेदा में दोस्तों आज का सिसन बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि आज हम लाए हैं आपको इस वीडियो के जरिए AWPL कंपनी से रिलेटेट सभी इंपोर्टेंट इमेल और उसके कॉंटेक्ट्स दोस्तों हम आपको बताएंगे आज की सिसन में कि AWPL कंपनी का जो भी प्रोडक्ट मंगाने के लिए हम एकाउंट नंबर हमें चाहिए चाहे हुँ सडा YFC का हो चाहे ICC Bank का हो या usbii का हो उसका एकाउंन क्या है IFC code क्या है इत्यादी के बारे में हम आज जनकरी देंगे इसके अलावा products 60 से हम कैसे kontakles कारें हमारा पे-ाउट फसा हुआ है तरहाइस्चन से Lubung Со से रिलेटेड इशू है, एकाउंट सेक्षन से रिलेटेड इशू है, इन सारे इसूज के बारे में हम आज बात करेंगे बारी-बारी, तो दोस्तों वीडियो में बने रहेगा हैंड तक क्योंकि यह आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, सबसे पहले हम थोड़ा बा बात करेंगे इसके फोन नमबर का और इसके टाइमिंग का जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो, दोस्तों यह मंडे टू सटर्डे है, टेन अम टू सेवन पीम और संडे को क्लोज है, उसके बाद हम बात कर रहे हैं, हेड ओफिस का ही इमेल एड्रेस और हमारी कंपनी का वे प्रोलम है, ताप इस सेक्षन में कॉंटेक्ट कर सकते हो, बाई इमेल भी अब बाई कॉंटेक्ट नमबर के द्वारा फोन के द्वारा भी आप इसमें कॉंटेक्ट कर सकते हो, इसके बाद हम बात करते हैं, प्रोडक्ट सेक्षन से रिलेटेड जानकारी के लिए आपको प घृनिंग से रिलेट्इड जानखारी के लिए तो यहां पर आपको यहां पर 충 by phone number by email address contact कर सकते हो हमारी company के साथ इसके बाद हम बात करते हैं payout sections related payout की यदि समस्या कोई हो रही है कोई payout पसा हुआ है आप क्या तो आप by phone और by email इस section से contact कर सकते हो next है customer care related knowledge customer care का यहाँ पे आपको contact number दिया गया है इसके अलावा email address भी दिया गया है timing भी दिया गया ओपन का 10am to 7pm का दोस्तों आप इसमें product की भी जनकारी ले सकते हो उसके बाद हम बात करते है next banks related यहाँ पे SDFC bank का account name दिया है bank name दिया है account number दिया है branch दिया है branch बताया है इसके बाद IFC code भी दिया है इसका आप इस्तमाल कर सकते हो जब product आप को मंगाना है तो आपको पहले payment करना होता है तो वो payment आप ही SDFC bank में कर सकते हो ICC bank में देख कर सकते हो आपको इसकिन पर दिखाई दे रहा है उसका भी account number और IFC code इसके अलावा SPI bank के थुरू जी आप ये काम कर सकते हो I hope दोस्तों मेरे द्वारा जो दानकारी दी गई है product sections related KYC sections related all important email and important context number of AWPL का वो आपको अच्छा लगा होगा आपको समझ में आया होगा वो आपके लिए benefits वाला होगा दोस्तों मिलते हैं next video में नई जनकारी के साथ यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो like करें इसे share करें और जो लोग नए हैं वो please subscribe करें दोस्तों मिलते हैं इसी तरह की नई जनकारी के साथ धन्यवाद